देखिए, आज हमने बनाया है hari pyaajkimuthiya ki sabji, haripyaajkimuthiya की रसेदार सब्जी। बहुत कम तेल और बहुत कम मसालों के साथ बनकर तैयार हो जाती है। देखिए कितने नरम मुलायम मुठिया बने हैं और आप इसके सीरे के साथ, इसकी ग्रेवी के साथ राइस खाइए, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। हमारे यहाँ की ट्रेडिशनल रेसिपी है, सर्दियों के सीज़न में खूब बनाई जाती है। जब हरी प्याज निकलती है, हरी पत्तेदार सब्जियों के साथ बनाई जाती है ये haripyaajkimuthiya ki sabji. और पता है इसकी सबसे अच्छी खास बात क्या है, ये बहुत कम मसालों के साथ बनकर तैयार हो जाती है। हेलो दोस्तों, मैं Lata patel स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल cookwithlatapatel में। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए बनाते हैं haripyaajkimuthiya की रसेदार सब्जी। haripyaajkimuthiya ki sabji बनाने के लिए यहाँ देखिए हमने हरी प्याज ले ली है। प्याज को हमने अच्छी तरह से साफ़ करके पानी से दो बार धो लिया है ताकि इसमें जो भी धूल मिट्टी है वो निकल जाए। हमने पत्तों के साथ में कंद भी ले लिया है, जो प्याज में पीछे कंद होते हैं उसके साथ ही लिया है हमने। लेकिन अगर आपके पास सिर्फ हरी पत्तियां हैं तो आप उससे भी इस सब्ज़ी को बना सकते हैं। हरी पत्तियों से ही बनाई जाती है प्याज की ये pyaajkimuthiya ki sabji. हमने कंद वाला हिस्सा नहीं फेंका है। अगर आपके पास मोटे वाले कंद हैं तो भी आप उन्हें कट करके डाल सकते हैं। जो नीचे मोटे प्याज लगे रहते हैं उन्हें भी आप बारीक बारीक सा कट करके डाल सकते हैं, या फिर सिर्फ पत्तियां हैं और आपको इसमें प्याज डालनी है तो भी आप एक से दो प्याज को छोटा-छोटा सा कट करके इसमें डाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम प्याज को कट कर लेते हैं। लीजिए, हमने प्याज को कंद के साथ कट कर लिया, छोटा-छोटा सा कट कर लिया है। तो सबसे पहले हम मुठिया के लिए मिक्सचर बनाकर तैयार कर लेते हैं, मुठिया का डो बनाकर तैयार कर लेते हैं। इन पत्तों को एक दूसरे बर्तन में डाल लेते हैं और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक और नमक के साथ पत्तों को अच्छी तरह से मिला लेते हैं ताकि पत्ते थोड़े सॉफ्ट हो जाए। देखिए हमने प्याज के पत्तों को नमक के साथ अच्छी तरह से मिला लिया है। तो अब हम इसमें बाकी की पत्तेदार सब्जियां डालेंगे। ये हमने हरे लहसुन को कट करके ले लिया है, इसे डाल लेते हैं। साथ में डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, पसंद है तो डालिए, अगर पसंद नहीं है तो ना भी डालिए। आप इसमें हरी मिर्च की जगह लाल मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। और ये हमने कटा हुआ हरा धनिया लिया है, इसे भी डाल लेंगे और साथ में डालेंगे आधा चम्मच जीरा। अब सारी चीज़ों को मसलते हुए मिलाना है ताकि सारी पत्तेदार सब्जियां सॉफ्ट हो जाए और अपना पानी छोड़ दे।
देखिए, हमने सारी सब्जियों को अच्छी तरह से मिला लिया है। देखिए कितनी सॉफ्ट हो गई पहले की अपेक्षा सब्जियाँ। तो अब हम इसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। सबसे पहले डालते हैं, ये हमने चावल का आटा लिया है, इसे डाल लेंगे। साथ में डालेंगे दो चम्मच बेसन। बहुत अच्छा टेस्ट आता है मुठिया में बेसन का। और इसमें दो ही चम्मच हम डालेंगे। ये हमने गेहूँ का आटा लिया है। चिकनाहट आती है मुठिया में गेहूँ का आटा डालने से, लेकिन अगर आपको पसंद ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अगर पहली बार बना रहे हैं तो डालकर देखिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। अब इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे, ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते इस सब्ज़ी में। सबसे पहले डालते हैं आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच ही डालेंगे धनिया पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर ताकि मुठिया में अच्छा सा कलर आए। और अब सारी चीज़ों को मिलाकर हमें मुठिया के लिए डो बनाकर तैयार कर लेना है। आटा हमें इसमें इतना ही डालना है कि सारी चीज़ें बंध जाए, अच्छे से बाइंडिंग आ जाए। बहुत ज़्यादा आटा नहीं डालिए, नहीं तो मुठिया में आटा आटा का टेस्ट आएगा, पत्तों का बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आएगा। बस इतना ही आटा डालेंगे कि ये बंध जाए। और हाँ, इसमें हमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। सब्जियों ने जो पानी छोड़ा है उसी से हमें इसका डो लगाकर तैयार करना है। तो देखिए, हमने सारी चीज़ों को अच्छी तरह से बांध लिया है। ये हमारा मुठिया का डो बनकर तैयार है। अगर आपको नरम मुलायम मुठिया चाहिए तो इसका डो थोड़ा सा सॉफ्ट लगाइए, और अगर कड़क मुठिया खाना है तो डो थोड़ा सा आप इसमें कड़क लगाइए। देखिए, इस तरह से मुठिया बनाने से ये मुठिया बन रहे हैं, अच्छी तरह से बन रहे हैं, मतलब कि हमारा डो एकदम सही बनकर तैयार हुआ है। बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं और बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं बनाया है। ज़्यादा नरम डो बनाएंगे तो मुठिया सिरे में जाने के बाद घुलने लगेंगे और बहुत ज़्यादा सख्त डो बनाएंगे तो मुठिया बहुत ज़्यादा कड़क बनेंगे। तो बस इसी तरह से चाहिए। ये हमारा डो बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम मुठिया की सब्ज़ी बनाते हैं। गैस पर एक कढ़ाई चढ़ा दी है, इसमें डालेंगे एक बड़े चम्मच तेल और तेल के गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे जीरा। जीरा चटक चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे, ये हमने कटी हुई हरी लहसुन लिया है, लहसुन की पत्तियों को छोटा-छोटा सा कट कर लिया है। साथ में डालेंगे कटी हुई हरी प्याज और ये हमने कटी हुई हरी मेथी लिया है, इसे डाल लेते हैं। चार हरी मिर्च को छोटा-छोटा सा कट कर लिया है, इसे डाल लेंगे। अब सारी चीज़ों को मिला लेते हैं और लगभग एक मिनट के लिए हमें सारी चीज़ों को पकाना है तेल में। हरी पत्तेदार सब्जियों का छौंक लगाकर ही ये सब्ज़ी बनाई जाती है। तो देखिए, हमने सारी चीज़ों को पका लिया। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। सबसे पहले डालते हैं आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, जैसे भी आप खाना पसंद करते हैं। अब सारी चीज़ों को मिला लेते हैं। सूखे मसाले डाले हैं, आधा मिनट के लिए मसालों को भून लेंगे और गैस का फ्लेम हमें लो रखना है ताकि सूखे मसाले जले नहीं। देखिए, मसालों को हमने भून लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे, हमने दो बड़े साइज़ के टमाटर को कट कर लिया है छोटा छोटा सा, इसे डाल लेते हैं। इस सब्ज़ी में टमाटर थोड़े से ज़्यादा पड़ते हैं, खटास अच्छी लगती है इस सब्ज़ी में। मिला लेते हैं और अब हम इस पर डाल देंगे नमक। टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देते हैं ताकि टमाटर भी जल्दी से गल जाए। मिला लिया हमने नमक डालने के बाद। अब इसे ढक देते हैं और ढक कर पकाएँगे जब तक कि टमाटर अच्छी तरह से गल ना जाए। तो चलिए ढक्कन हटाते हैं। देखिए टमाटर अच्छी तरह से गल गए हैं। हमने एक बार ढक्कन हटाकर इसे चला लिया था। तो अब हम इसमें डाल देंगे पानी। सीरे के लिए जितना भी आपको सीरा चाहिए आप अपने हिसाब से इसमें पानी डाल सकते हैं। और अब मिला लेते हैं और हमें सीरे को उबलने देना है। अच्छी तरह से इसमें उबाल आ जाए तब तक उबलने देते हैं। जब तक ये उबल रहा है हम मुठिया बनाकर तैयार कर लेते हैं, जो हमने डो बनाकर तैयार किया है। देखिए हमने इस तरह से मुठिया बनाकर तैयार कर ली। गोल, चपटा, लंबा जैसी भी मुठिया आपको बनाना है आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। हमने इस तरह से बनाकर तैयार किया है मुठिया। और चलिए देखते हैं, सीरा भी उबल चुका है, अच्छा बॉईल आ गया है इसमें। तो अब इसमें ये बनी हुई मुठिया डाल लेंगे जो हमने बनाकर तैयार किया है। एक एक करके सारी मुठिया डाल लेते हैं। और अब हमें इसमें चम्मच नहीं चलानी है। जैसे जैसे मुठिया पकने लगेंगे अपने आप तैर कर ऊपर आने लगेंगे और ढकना नहीं है, बिना ढके ही इसी तरह से पकाना है। देखिए अच्छी तरह से ये उबलने लगा है। मुठिया धीरे धीरे करके तैर कर ऊपर आने लगे हैं अपने आप। चम्मच चला लेते हैं और बस चार से पाँच मिनट इसे मीडियम फ्लेम पर और पकाएंगे। मुठिया को पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। बस मुठिया अच्छी तरह से पक जाए और सीरा थोड़ा गाढ़ा हो जाए। मुठिया अगर ऊपर तैरने लगे तो समझिए कि मुठिया पककर तैयार हो चुके हैं। तो देखिए ये हमारी मुठिया की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। सारे ही मुठिया तैर कर ऊपर आ गए हैं और सीरा भी गाढ़ा हो गया है। इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया, मिला लेते हैं। इस सब्ज़ी को आप चावल के साथ खाइए, स्पेशली चावल के साथ ये बहुत अच्छी लगती है। वैसे तो रोटी पराठा सबके साथ आप इसे खा सकते हैं, तो ट्राई ज़रूर करिएगा। हमारे यहाँ की ट्रेडिशनल रेसिपी है, यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगी। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो मिलते हैं नए रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।